पस्षिमी यूपी के कौने कौने से मेरट, हापूर, बिजनोर, मुझफर नगर, बागपत, गाजियावाद, नोएड़ा समेच पूरे पस्षिमी उत्तरपदेश से यहाँ पधारे, आप सभी बहनों भाईयों को मेरा प्रणाम दिल्ली ही नहीं, दुनिया का मिडिया, पूरा पस्षिम उत्तरदख्षिन जिसे भी 2019 का जनादेश देखना हो, वो इस जन्सला आपको देख सकता है भारत मन बना चुका है, भारत के 130 करोड लोग मन बना चुके हैं देश में फिर एक बार बनने जा रही है इस विशाल संख्या में पधारने के लिए मैं आप सभी का भारती जनता पार्टी के प्रते कायर करता एक एक बुद्ध का इंतजाम देखने वाले अपने साथी का रदय पुर्वक आभार व्यक्त करता हूँ साथियों, 2019 के चुनाव अभियान की शुरुवार मेरण से ही शुरू करने के पीछे एक बज़य है 2019 के चुनाव हर देश वास्वी की आकांख्षा मजबुत भारत के सपने से जुड़ा चुनाव है वही सपना वही आकांख्षा जिसे दिल में लिये 1857 में इसी मेरण छेत्र में स्वतंत्रता के आंदोलन का पहला बिगुल फूका गया था इसी गवरव साली परंपरा को निभाने वाले सुकमा के नक्सली हमले में शहीद शोभित शर्मा और पुलवामा में शहीद अजय कुमार जी को मैं एक बार फिर अपनी सद्धान ली अर्पित करता हूं हम सब के आदर्णिया चौदरी चरण सी जी को भी मैं नमन करता हूं चौदरी चरण सी जी ने देश के लिए महत्वपुन योगदान दिया चौदरी साब देश के उन सपुतों मैं से हैं जिनोंने देश की राजनीती को खेत, खलिहान और किसान पर ध्यान देने के लिए मजबूर किया साथियों पांच वर्थ पहले जब मैंने आप सभी से आशिरवाद मांगा था तो आपने भर्पूर प्यार दिया था मैंने आप से कहा था कि आपके प्यार को आपके आशिरवाद को मैं ब्याज सहीत लटाऊंगा और मैंने आपको ये भी कहा था कि जो काम किया है उसका हिसाब भी दूंगा और हाँ अपना हिसाब दूंगा साथ साथ दूसरों का हिसाब भी दूंगा ये दोनों काम साथ साथ चलने वाले हैं और तभी तो होगा हिसाब पराबर और आपको जानते हैं मैं चोकिदार हूँ और चोकिदार कभी नाइन सा भी नहीं करता है हिसाब होगा सबका होगा बारी बारी से होगा आने वाले दिनों में देश के सामने NDA सरकार के पांच साल के काम तो रखूंगा ही अपने विरोधियों से ये भी पुछने की जब उनसे पुछूंगा कि जब आप सरकार में थे जब देश के लोगों ने आप लोगों पर बरोसा किया था तो आप नाकाम क्यों रहें क्यों देश का भरोसा तोड़ा साथियों आज एक तरफ विकास का ठोस आधार है तो दूसरी तरफ न नीती है न विचार है और नहीं कहीं नियत नजर आती है एक तरफ फैसले लेने वाली सरकार है तो दूसरी तरफ दसकों तक फैसले टानने वाला इपिहास मौजूद है एक तरफ नए भारत के संसकार है और दूसरी तरफ वहुशबार और प्रस्टाचार का बोल बाला है एक तरफ दमदार चोकिदार है और दूसरी तरफ दागदारों की भरमार है साथ्यों हमारा वीजन नए भारत का है ऐसे भारत का जो अपने गव्रव शाली अतित के अनुरूप ही बैबव शाली होगा एक ऐसा नया भारत जिसकी नई पहचान होगी जहां सुरक्षा सम्रुद्धी और सम्मान के सौंसकार होंगे सुरक्षा बेज के दुश्वनों से सुरक्षा आतंगवाद से सुरक्षा गुंडागर्दी से सुरक्षा ब्रष्टाचारियों से सुरक्षा बिमारी से सम्रुद्धी साधनों और समसाधनों की सम्रुद्धी ज्ञान और विज्ञान की सम्रुद्धी संस्कृति और विचार की सम्रुद्धी हमारे आचार और व्यहवार की और जब मैं सम्मान की बात करता हूँ तो सम्मान स्रम का सम्मान काम का सम्मान बेटियों का सम्मान हर वर्ग का सम्मान देश के मान का अभिमान का भाई और बहनों इस देश ने सिर्फ नारे लगाने वाली सरकारे बहुत देखी है लेकिन पहली बार ऐसी निर्णा एक सरकार भी देख रहा है जो अपने संकल्प को सिद्ध करना जानती है जमीन हो आस्मान हो या फिर अंतरीक सर्जीकल स्ट्राइक का साहथ आपके इस चौकिदार की सरकार ने दिखाया चार दसक से 40 साल से हमारे साइनिक वन रैंक वन पेंशन मांग रहे थे उसको पूरा करने का काम भी इसी चौकिदार ने किया देश के करीब 12 करोड की सहन परिवारों को 75,000 करोड रुपे की सीधी वार्थिक मदद का काम भी इसी चौकिदार ने किया देश के लगबग 50 करोड गरीब परिवारों को हर वर्ष पांच लाग रुपिय तक के मुप्त इलाज की व्यवस्ता भी हमारी सरकार ने किया देश के 34 करीड गरीबों के लिए जंदन योजना के तहट बैंक खाते भी हमारी सरकार ने खुलवाए है और जब मैं बैंक खाते खुलवाता था ते बड़े बुद्धिमान लोग बाशन करते थे कि देश में बैंके नहीं है गाओं का आज में क्या करेगा आज आज कहते थे नहीं कहते थे और आज वहीं कह रहे हैं जो लोग अरे गरीबों का बैंक का खाता सतर साल तक नहीं कुलवा पाए वह कहते हैं तुम्हारे खाते में पैसे डालेगी है कि कोई परुसार करेगा क्या अरे जो खाता नहीं कुलवा सकता है वह खाते में डाल सकता है क्या देश की साथ करोर से अधिक गरीब बहनों को मुप्त गया सिलिंडर दे कर दुहें से मुक्ति देने का काम भी आपने हमें सेवा करने का मोका दिया हमने करके दिखाया कि देश भर में दस करोर गरीब परिवारों के घर सौचानाई दे कर बहनों को इज़्जत देने का जीमन देने का सौपा कि भी हमें मिला है देड़ करोर से अधिक गरीब बेगर परिवारों को अपना पक्का घर भी हमारी सरकार ने ही दिया है देश के धाई करोर से अधिक गरीब परिवारों तक पहली बार बिजली कनेक्शन देने का काम भी हमने ही किया है 15 करोर से अधिक बिना गारंटी के रूण देकर युवाज साथियों को स्वरोजगार से जोडने का काम पहली बार एंडिये ने ही किया है सामान्य वर्ग के गरीबों को और मुझे विश्वास है कि जब यह ख़बर आपने सुनी होगी आपका सीना चोड़ा हो गया होगा सामान्य वर्ग के गरीबों को दस प्रतीशत आरक्षन देने का इत्याजिक फैसला भी हमने ही लिया कि देश के इमानदार करका दाताओं को पांच लाग रुपिय तक की कर्या कर्यों के आई पर टैग जीरो करने का रेकॉर्ड भी हमीने बनाया है साथियो समाज का ऐसा कोई व्यक्ति नहीं है और देश का ऐसा कोई कोना नहीं है जो विकास के हमारे इन कामों से अच्छूत रहा हो सबका साथ सबका विकास के हमारी यही सोच है जिस पर नए भारत का निरमान हो रहा है 11 एप्रिल को आपका वोटिंग 11 एप्रिल को है न 11 एप्रिल को है न 11 एप्रिल को जब देश पहला वोट डालेगा जब पहली बार बोट डालने वाला हमारा युवा बूथ में जाएगा तो वो EVM पर कमल के निशान पर उंगली दबाने से पहले विकास की इस तस्वीर को ले करके जाने वाला है साथियों आपके चौकिदार की सरकार ने जो हाशिल किया है वो तब और साब हो जाएगा जब 2014 से पहले के भारत यानि आपके इस चौकिदार के आने से पहले की स्थिती से जब आप तुलना करेंगे जरा एक बार उन पुराने दिनों को जरा याद करिये और मुझे बताईए इन महां मिलावटी लोगों की सरकार जब दिल्ली में थी तब देश में आए दिन बम धमाके होते थे कि नहीं होते थे जब ये महां मिलावटी लोग बैठे थे दिल्ली सरकार में तब आए दिन देश में अलग अलग कौने में बम धमाके होते थे कि नहीं होते थे ये महां मिलावटी आतंकियों को सवरक्षन देते थे कि नहीं देते थे ये आतंकियों की भी जात और उनकी पहचान देखते थे कि नहीं देखते थे उसके आधार पहे ताय करते देगी आतंकी को बचाना है या सजाद देनी है बताईए भाईयो ऐसा होता थाग नहीं होता था मुझे बताया गया है कि हाँ मेरत में जो विरोधी दोलों के उमीदवार है उन्होंने आतंगवादियों के लिए करोड़ों रुप्य के इनाम तक का एलान कर दिया था याद है ना आतंगवादियों को करोड़ों का इनाम सोचिए महा मिलावट किया लिए लोग कीस हद तक जा सकते हैं ये महा मिलावटी लोग ब्रस्ताचारियों के साथ है कि नहीं है भाई लोग ब्रस्ताचारियों के साथ है कि नहीं है महा मिलावटीयों के राज में बेटियों को इंसाप मिलता था क्या मेरट वाले तो बराबर जानते हैं क्या बेटियों को इंसान मिलता था क्या इनकी सरकार में गुंडे और बदमात बेलगाम थे के नहीं थे क्या ऐसी महा मिलावट के हाथ में देश सुरक्षित रहेगा देश सुरक्षित रहेगा साथ जो मेरट और पस्षी में यूपी तो इनके कारणामों को भुगच चुका है जबसे योगी जी की सरकार आई है तबसे गुंडों और बद्मासों में डर है भाए है बेटियों के साथ अच्चा चार करने वाले आज सो बार सोते हैं कि नहीं सोते हैं क्योंकि आपके इस चौकिदार ने ऐसे लोगों को फासी तक का प्रावधान कर लिया है ये बाते मैं आपको इसलिए बता रहा हूं क्योंकि हम सभी मिलकर बीते पांच बर्षों में भारत को जिस सीती से निकाल कर लाए हैं इसको और मजबूत करना है कि देश को और मजबूत करना समझ लें अगर इन महा मिलावटी लोगों को जराबी मोका मिल गया तो ये देश उस पुरानी स्थिती में जाने में जराबी देर नहीं लगने वाली ये कितने बेचेन हैं कितने बोखलाएं हैं ये दो मेहने से देश बहुत साप साप देख रहा है भाई और बैनों आज सिती है कि कुछ दिन पहले तक जो लोग इस चौकिदार को चुनोती देते फिरते थे अब रोते फिर रहे हैं मोदी ने ये क्यों किया मोदी ने भो क्यों किया ये मोदी ने पाकिस्तान में आतंक्यों को गर में गुज कर क्यों मारा ये मोदी ने आतंक्यों के अड़े को नस्थ क्यों किया दो रहे हैं साथियों एक गंबीर बात कि वह आपको ध्यान दिलाणा चाहता हूं ओपेदी लोग आज कौन पांकिस्तान में जढ़ा पॉपिलर होगा कौन पांकिस्तान में हिरो बनेगा इसकी स्पपफदह में लग गए हैं आ है को वहां की मीडिया में छाय हुए हैं उनके नाम की पाकिस्तान में तालिया बज रही है भाईयों बेनों आप ही बताईए देश को हिंदुस्तान के हीरो चाहिए या पाकिस्तान के मैं प्यारे देश वाचियों मैं 130 करोर देश वाचियों से पूछना चाहता हूँ क्या हमें सबूत चाहिए कि हमें सबूत चाहिए मेरे देश के सबूत यही मेरे देश का सबसे बड़ा सबूत है जो सबूत माइटे हैं वो सबूत को ललकारते हैं साथियों 26 फरवरी की वो तारीक जिसके बारे मैं सोचकर भी आतंके सरपरस्तों की रूख कांप रही है लेकिन पल भर के लिए सोचिये मेरे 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 बासी जड़ा सोचिये कि 26 फरवरी को हमारे देश के वीर साइनिकों ने पराकरम किया अगर उसमें थोड़ी सी भी गड़बड हो जाती तो क्या होता थोड़ा सा उपर नीचे हो जाता ते लोग मेरे साथ क्या करते पूतले जलाते के नहीं जलाते मुझे नौश डालते के नहीं डालते मेरा इस्थिवा मांगते के नहीं दुनिया भर की गालिया देते के नहीं देते भाईयों भानों आप बताएए यह कोई चूप नहीं बैठते और अगर ऐसा होता तो सारा दोस्त किसको देते किसको देते मोजी कोई देते ना देते अगर नहीं देते भाईयों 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 आप आस्वस्त रहिए मैं देश के लिए अपना सब कुछ दाओं पर लगाने के लिए सैयार रहने वाला व्यक्ति हूँ कोई भी राजरितिक दबाओ कोई भी आंतरवास्य दबाओ आपके इस चौकिदार को डिगा नहीं पाएगा और नहीं कोई इस चौकिदार को डणा पाएगा मैं किसी तरह का बोज लेकर कर नहीं चलता और बोज रखूं भी क्यों मेरे पास अपना है भी क्या जो कुछ भी है वो तो देश का दिया हुआ है आपका दिया हुआ है जो देश ने दिया जितना दिया है वो बहुत कुछ है अरे चिंता तो उनको होती है जो कुछ खोने से डरता है जिसको वंस और विरासत के बारे में सोचना है नियत में खोड उसके आती है जिसको सिर्फ और सिरफ अपने परिवारों के हीतों के बारे में सोचना है भाई योर बेनों कल भी आपने देखा होगा कैसे अंतरिक्ष में हासिल की गई हमारे देश की महान उपलब्दी को इन लोगों ने नजर अंदाज किया कैसी कैसी बाते बोली मत हरान हो मुझे तो उनकी बुद्धी मत्ता पर भी सवाल उठने लगे हैं कि साथियों कि अगर कोई जड़ा आप ब्यान से समझी है अगर कोई कि थीएटर में नाटक देखने जाता है तो वहां क्या सुनाई देता है अरे बुछलो भाई सेड तयार है क्या है अरे रेट रेटी है क्या अरे बच लगां दो अरे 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 लागू हुआ होगे गयी यथाता ही कि थीएटर में यहां ड्रामा होता है वहां सेट की सजावाट नया सीन आएगा तो नया सैट यह सैट सब्ज़ थिएटर में बड़ा कॉमन होता है बार बार सुनाई देता है कुछ बुद्धिमान लोग ऐसे हैं जब कल मैं यह सैट की बात करता था तो कन्फूज हो गए कि समझे कि मैं थिएटर के सैट की बात कर रहा हूं अम ऐसे बुद्धिमान लोगों पर रोए है हसे जिनको थिएटर का सैट और अंत्रीक्ष में एंटी सैटलाइन मिसान एस सैट का समझ तक नहीं है साथियों आज जब भारत अपना सामर्थ बढ़ा रहा है अपनी ताकत बढ़ा रहा है अंत्रीक्ष में चौकीदारी करने में समर्थ हो रहा है तो इनके पेट में दर्द हो रहा है मैं देश को आज भी फिर याद दिलाना चाहता हूं याद रखिए कुछ लोगों ने कैसे सरकारे चलाई हैं कैसे देश के सुरक्षा हितों से खिलवार किया है हमारी वायू से ना नया लड़ा को विमान मांग रही थी उनकी सरकार फैंसले टालती रही विबान हाथ से होते रहे उनकी सरकार फैंसले को टालती रही हमारे जबान बुलेट प्रूप जैकेड मांग रहे थे उनकी सरकार इस फैंसले को भी टालती रही आतंकी हमले में नक्सली हमलों में हमारे जबान सहीद होते रहे उनकी सरकार फैंसले को टालती रही हमारे वैज्यानिक अंत्रीख में सैटेलाइट को मार गिरेंदे की परिख्यन की मांग कर रहे थे उनकी सरकार इनने ये फैंसला भी टाल दिया 21 सदी के भारत को मजबूत बनाने के लिए देश की सुरक्षा के लिए ये फैंसला बहुत पहले लिया जाना चाहिए था लेकिन ये फैंसला भी टाला जाता रहा भाई और बहनों ये लोग बारत को हमेशा कमजोर बना कर रखना चाहते हैं मैं इनसे जानना चाहता हूं कि किसके इसामर पर किसको फाइदा पहुंचाने के लिए आप लोग ऐसा दूनमूल रवय आपनाते रहें साथ यो इन लोगों की राजनिती तभी चलती है जब देश कमजोर रहे जब देश को ये लोग बंटे रहे समाज में दिवारे हो खाई हो ये सिरफ अपना और अपने परिवार का स्वार्थ देखते हैं सबका साथ सबका विकास ये उनको मंजूर नहीं है और इसलिए कस्मीर से कन्या कुमारी तक वहुशबाद और ब्रस्टाचार की महा मिलावट करने वाले दल आज आपके इस चौकिदार से परेशान है अपना प्रस्टाचार जारी रखने के लिए ये सभी यहां यूपी में भी एक जुट हो गए हैं अब सोचिए जिस पार्टी के नेताओं को जिस पार्टी के नेताओं को जेल बेचने के लिए बहन जी ने जीवन के दो दसक लगा दिये अब उसी से उन्होंने हाथ मिला लिया जिस दल के नेता बहन जी को गेस्ट हाउस में भी खत्म कर देना चाहते थे अब वो उनके साथ ही बन गए और यूपी में तो सब कुछ इतनी जल्दी जल्दी हो रहा है कि पूछिये ही मत अभी पिछले चुनाव में दो लड़कों का खेल देखा ये दो लड़कों से बुवा बबुवा तक पहुंचने में जो तेजी दिखाई गई है बड़ी गजब है जी बाई और बेहनों इन लोगों के लिए सत्ता से बढ़कर कुछ भी नहीं है कोई भी नहीं है ये वही लोग है जिनोंने नारा बना रखा था यूपी को लुटो बारी बारी इसी नारे पर ये लोग बर्सों तक चलते रहे लेकिन साल 2014 में और फिर 2017 में यूपी के लोग इन्हें दिखा चुके हैं कि उत्तरपदेश को जातियों में बाटने की कोशिश अब सफल नहीं होगी सब लोग जान गए हैं कि दायस बचेगा तभी तो सभी समाज भी बचेंगे इसलिए इस बार भी यूपी की जनता का फासला 2014 और 2017 के चुनाव उससे भी जादा शांदार आने वाला है और मेरे भाईयों भेहनों ये याद रखिए बाड बदलने से दुकाने नहीं बदलती सपा बस्पा के सासन की पहचान यूपी के लोगों को दिया दोखा उत्तर पदेश के लोग भूले नहीं है इनकी राजनितिक महत्वा कांच्छाओं के दुस्परणाम मेरे मेरड को हापुड को कराना को मुझे फर्णगर को सेहने पड़े हैं आपको सेहने पड़े हैं सपा के सासन काल में हुए दंगों का बेश उसका दाउस आप सब आज तक जेल रहे हैं यहां सिती यह हो गई थी कि लोगों को अपना घर तक छोड़कर बागना पड़ा था गुंदा राज किस तरह कायम था आप इसके लिए बुक्त भोगी रहे हैं मत बुलिए यह बही लोग है जो तीन तलाग के खिलाब कानून का विरोध करते हैं जो कहते हैं कि तीन तलाग की वज़ा से महिलाओं के हत्या नहीं होती कम से कम वो बच्तो जाती हैं क्या दिमाग है इन लोगों का सोचिए किस तरह सोते हैं लोग मुझे यह भी पता चला है कि पिछले चुनाओं में ऐसे ही लोगों के दबाओं में मुस्लिब महिलाओं को वोट देने के लिए बाहर नहीं निकलने दिया गया मैं हर मत दाता से आगरा करूंगा कितना भी दबाओं हो आपके वोट के अधिकार को जाने मत दीजिए हिंदु हो, मसल्मारो, भाईो, बैनो, युआ हो, शेरीो, ग्रामिरो, हर किसे ने वोट करना चाहिए और इसलिए जो आप अपर त्याचार करते हैं, उनके खिलाब, अप्याचार करते हैं उनके खिलाब, उनकी हरकतों को, उनके बयानों को आप बुले नहीं, उन्हें सजादेने के लिए, ग्यारा अपरिल को अपने गर से जरूर बाहार निकले भाई और भाईनों, आप सभी साची हैं कि कैसे इन्होंने उपी के नवजवानों को भी दोखा दिया उन्हें भरती के नाम पर ठगा है, मेरे सही जूपी के हजारों नवजवानों का भवी, कैसे कौट कतरी की फाईलों पर दबा दिया गया थी, मैं बदाई दूँगा, योगी जी को, उनकी टीम को उन्होंने, इन महामिलाविटी लोगों के पाप से बाहर निकलने का प्रया किया, अब जो भरतियां हो रही है, उससे पस्चे मुईपी के हजारों युवास साथियों को लाब हो रहा है, साथियों यही सिती, गन्ना किसानों की थी, मत भुलिये, बस्पा के सासन में प्रदेश की चीनी मिलों को, अपने कारोबारियों को ओने पोने दाम पर बेच दि मत भुलिये समाजवाजी पार्टी के शासन में गन्ना किसानों को अपना ही पैसा पाने के लिए अप्मानित होना परता था, लंबा इंतजार करना परता था, साथियों, हालत यह थी, कि सपा की सरकार ने गन्ना किसानों का 35,000 करोड रुपे से जाधा का बकाया, योगी जी के लिए छोड़ दिया था, इसका करीप करीप पूरा भुक्तान हो चुका है, इसके बाद, पैराई सत्रों का भी 22,000 करोड का भुक्तान हो चुका है, उतरप्रदेश में तो इन महा मलावटी दलों वाली सरकारों ने हाल कर रखा था, कि गन्ना किसान एक साल गन्ना बेचत में इस साल का पैसा आई जी साल मिल रहा है, मुझे पता है कि अभी गन्ना किसानों का बकाया है, पर मैं आपको भरोसा दिलाता हूं, कि आपकी एक एक पाई दिलाई जाएगी, यहां पर हमारे मुख्यमंत्री योगी जी है, वो आपकी एक एक पाई दिलाएंगे, और का किसान हमारे लिए अन्म जाता है, किसानों के लिए एत्यासिक कदाम हमारी सरकार दे उठाये, दकर्सों दसकों से लागत का डेड़ गना समर्थन मुल्य देने की मांग आप सभी की रही है, उसको भी हमने पूरा कर लिया है, यहां आए अनेक किसान साथियों को भी, PM किसान सम्मान निदी की पहली किस सीजे बैंक खाते बब तक मिल चुकी है जिनको नहीं मिली है उसके खाते में भी बहुत जल्द पहली किस पहुँच जाएगी अब तो दूसरी किस का समय भी आ गया है इसी तरह साज में तीन बार हर फुसल से पहले छोटे किसानों को हर वर्ष ये मदद मिलती रहेगी यूपी के दो करोड सेधिक किसान परिवारों को हर वर्ष ये लाब मिलने वाला है साथियों मेरड और पस्थी में उपी में किसानों के लिए यहां के नवजवानों के लिए कामगारों के लिए एक और बहुत बड़ा काम हुआ है एक काम हुआ है कनेक्टिविटी का मेरड को आज से करीब 34 साल पहले ही नेशनल कैपिटल रीजन में सामिल कर लिया गया था पर यहां के सिटी क्या थी यह आप लोग बहतर जानते हैं भाई और बैनों कि दोजार शुदा के बाद हमने इस पूरे खेत्र को तेज और आजुनी की आतायास से जोडने का बिड़ा उठाया कुछ दिन पहले ही देश के पहले रिजिनल रैपीड रेल्स टांजिस सिस्टीम यानि आरार टीयेस का सिलाने आज किया गया इस सिस्टीम के बन जाने के बाद मेरड और दिल्ली के बीच में मैट्रो रेल जीब है इसके साथ साथ दिली से मेरड को जोडने वाले आतनिक हाईवे का काम भी अब पूरा होने को हो इन तमाम सुपीजायों से यहां से दिल्ली की दुरी करीब करीब एक ही गंटा रह जाएगी इसके अलावा मेरट से प्रयाग राज तक गंगा एक्ष्प्रेस में समेथ तमाम सरक और हाइवे प्रोजेक्ट पुरे पस्ति में उत्तर प्रदेश में तयार हो रहे हैं मेरट को हाईवे और रेलिवे के साथ ही एरवे कनेक्टिविटी के जरिये देश के हवाई नक्षे पर लाया जा रहा है उडान योजना के अंतरगत एरपोर्ट और मेरट में पासपोर्ट केंदर की सापना का लाब भी मेरट की लोगों और यहां के उद्योगों को मिलने जा रहा है साथ यहां के लोगों का जीवन आसान बनाने वाले यहां की स्पॉर्ट इंडेस्ट्री को मजबूत करने वाले विकास के सारे काम पहले भी हो सकते थे लेकिन पहले की सरकारों की नियत ठीक नहीं थी मुझे खुशी होती है अगर बहन जी ने भी कभी मुझे चिट्ठी लिखी होती कि मेरट में ये काम करना है इस सड़क को बनाया जाना है लेकिन उन्होंने ऐसा कभी नहीं किया मुझे खुशी होती अगर अखिलेज जी ने गरीबों के घर का मुद्दा उठाया होता गैस का सिलिंडर अधिक से अधिक लोगों तक पहुंचा है इसको लेकर टेलिफोन किया होता चिठी लिखी होती मुझे खुशी होती अगर चोधरी अजित सिंजी किसानों की समझा लेकर कभी मेरे पास आते मुझसे चर्चा करते अपने सुझाओं बताते लेकिन इनकी मन सा तो सिर्फ जाती पांच संप्रदाई किसी से बोटों को साधने के चक्कर में ये हमेशा रहते हैं और यही काम वो करते रहते हैं साथियों आज वाकई चोधरी चरणती जी के कितने दुख ही होते होंगे जिस गरीब के लिए जिस किसान के लिए उन्होंने अपना जीवन समर्पित कर दिया उसे सपा बसपा और कॉंग्रेस द्वारा कितना नुक्सान पहुंचाया गया है खासकर कॉंग्रेस की तो किसान नेताओं से बिचे दुख्मनी रही है यही वज़ा है कि आपातकाल के दौरान चौदरी साब को जेल में डाल दिया गया था चौदरी साब को प्रधान मंत्री पत से हटाने में भी कॉंग्रेस की भुमिका थी मत भुलिये देश के एक और महान किसान नेता दिन मंदू छोटी राम जी के साथ भी कॉंग्रेस ने यही किया था वो किसानों के लिए काम करना चाहते थे इसलिए कॉंग्रेस ने उन्हें इस सिफ़ान देने पर मजबूत कर दिया था मजबूर कर दिया था यह मेरा सोभाग्य है कि पिछली साल मुझे रोतक में सर छोटी राम जी की सबसे उची प्रतिमा का लोकारपन करने का अवसर बिला साथ क्यों बाजपा सरकार चोजरी चरंसी जी दिन मंदू छोटी राम के सपनों को पूरा करने के लिए काम कर रही है देश का किसान मजबूत होगा देश का गरीब ससक्त होगा तभी देश भी मजबूत होगा साथ यो लेकिन इन सब के बीच हमें सतक रहने की जरुत है जागरुक रहने की जरुत है बाई और बैनो जब मैं आट-देश साल की उमर का था सब सुना करता था कि सरकार गरीबी हटाने के बारे में बात कर रही है जब 20-22 साल का हुआ तो इंदराजी भी यही कहती रही गरीबी हटाएंगे इसके बाद भी चार-चार पीडिया एक ही बात करती रही वो तो आगे बढ़ते गए गरीब गरीब होता गया गरीबी बढ़ती गई आजाजी के बात पिछले 72 वर्सों में कॉंग्रेस ने जीता गरीबों के साथ गद्दारी की है उसे देखते हुए आज देश का गरीब ये संकल्प कर चुका है की कॉंग्रेस घटाओ गरीबी अपने आप हट जाएगी गरीबी तब हटेगी जब कॉंग्रेस हर कौने से हटेगी कांग्रेस का 72 साल का काम खुज अपनी गभाई दे रहा गरीब को दोखा देने के लिए, गरीब को गरीब बनाए रखने के लिए, कॉंग्रेस ने जो जो पैतरे अपना हैं, वो गिनाने लगे, तो शायद महिने भर मुझे बोलता रहना पड़ेगा, मुझे पता है, गरीबों के साथ गद्दारी करने वाली कॉंग्रेस को, देश का गरीब अब पूरी तरह हटा कर ही दबले देवाला, भाई ये बेनों, 1857 के संग्राम में, जन जागरण के लिए, कमल के फूल और रोटी का प्रयोग किया गया था, कमल को राष्टियता के प्रती के रुप में प्रशारित किया गया था, आज जब हम नए भारत का संक्रप ले रहे हैं, तो फिर उसी कमल के जरिये, हम सब को एक जुड़ होकर आगे बढ़ना है, भाई और भेनों, जब आप सभी का समर्थन मिलता है, तभी एक मजबूत और निरनाएक सरकार बनती हैं, आपकी मजबूत और निरनाएक सरकार आपके लिए और आने वाली पीड़ी के लिए एक नए भारत का सपना देखा है, एक ऐसा नया भारत जो विश्व में सबसे साप और प्रसाचार मुक्त लोक तंत्र के रुपे सम्मानित होगा, एक ऐसा नया भारत जहां हर व्यक्ति को मुल्बूत सुविदाय उपलब्द होगी, एक ऐसा नया भारत जहां हर एक व्यक्ति स्वस्त सुरक्षित और सिछित होगा, एक ऐसा नया भारत जहां हर व्यक्ति अपनी प्रतीवा को निखारने का मौका प्राप्त करेगा, और उसके पास आगे बढ़ने के समान अवसर होंगे एक ऐसा नया भारत जाहर मावान बेटी को इज़त की और सुरक्षा की जिन्द की जिने का अवसर मिलेगा एक ऐसा नया भारत जाहर किसान को यह मैसूस होगा कि खेती करना लाबदायक भी है और सम्मान जरग भी है एक ऐसा नया भारत जहां हर जवान को यह मैसूस होगा कि उसके सम्मान के लिए पीरा देश उनके साथ खड़ा है एक ऐसा नया भारत जहां हर व्यापारी को देश के किसी भी बाग में अपना काम करने में सहुलियत होगी एक ऐसा नया भारत जो विज्ञान के खेत्र में विक्सित देशों की बराबरी करेगा एक ऐसा नया भारत जिसकी अर्थ बवस्ता विश्व की तीन सबसे बड़ी अर्थ बवस्ताव में सामिल होगी एक ऐसा नया भारत जो और सीख और सामाजित प्रगति में सभी नागरिकों की हिस्सेदारी होगी भाई और बेहनों यहां के बाजबा के उमिद्वार को दिया गया आपका एक-एक वोट आपका एक-एक वोट जब भी आप कमल पे बटन दबाएंगे वो सीधा सीधा मोदी के पास पहुंचने वाला है साथ क्यों बेरट से और मैं आप ते यह भी कहना चाहूंगा यहां पर महा मिलावट में भी कौन जाना मिलावट करता इस पिस पर दा लग गई एक तरफ सपां बस्पां और आरणडी यहां पर है अब इसको जरह आलग तरीके से देखिए सपां का सब आरणडी का रह और बस्पां का बह मतलब सराब अच्छी सहत के लिए सराब से बचना चाहिए कि ने बचना चाहिए उत्तरपदेश की अच्छी सहत के लिए सराब से बचना चाहिए अच्छे भारत के बविश के लिए सराब से बचना चाहिए कि ने बचना चाहिए तो सपां आरणडी बस्पां यह सराब आपको बरबाद कर देगी भाईयो बैनो मेरर से भाज़पा की उमिद्वार भाई तीर राजेंदर अगरबाल जी मुझपर नगर से भाज़पा की उमिद्वार भाई संजीव बालियान जी इसरा है यहां कड़े यहां कड़े बातपत से शीष सत्पाल सी जी बिजलोर से कुमर भारतेंदु सीजी इन सभी को आपका वोट उच सरकार के लिए होगा जो आपके जीवन को बहतर बनाने के लिए और देश के गवरों को बढाने के लिए दिन राध परीश्रम करती है आप मुझे देश को प्रसाचार और काले दंते मुक्त कराने के लिए आशिरवाद दीजिए आप मुझे देश वास्यों की सुरक्षा और इज्ज़त बढाने के लिए अपना आशिरवाद दीजिए उत्तम प्रदेश को सिग रही उत्तम प्रदेश बनाने के प्रयासों को और अज़ा के जिक बनाने के लिए अपना आसिरवाद दीजिए मेरे छेत्र के हर गर परिवार में कुछानी लाने के मेरे सपने को पूरा करने के लिए कि आप सब अपना आसिर्वाद और वोट भाजपा को दीजिए मेरे साथ पुरी टाकत से बोलिए भारत माता की एक और नारा बोलेंगे आज मैं कहूंगा मैं भी आप कहेंगे च्छोकीदार हूं मैं भी मैं भी मैं भी बहुत बहुत धनिवार